Hello everyone, welcome again. Today we are going to read chapter third, Growing Up Pains, जो कि हमने ऑलरेडी हाफ पार्ट इसका पढ़ लिया था। आज हम उसी से आगे इसका कंटिन्यू कर रहे हैं। Now she has her way, उसकी ही मर्ज़ी चलती थी। यहाँ पे समीर जो है अपनी मदर के लिए कह रहा है कि उसकी ही मर्ज़ी चलती थी। आई मिस द पार्टी, और मैंने पार्टी को मिस कर दिया। But it does not endear her, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है अब मेरे लिए वो प्रिय नहीं है। अपनी मदर के लिए बोल रहा है कि अब वो मेरे लिए प्रिय नहीं है क्योंकि उसने मेरी पार्टी को मिस करवा दिया था और वो खुद की ही मर्ज़ी चलाती है। आई सल्क, मैं रूठ गया, यानी सल्क यानी होता है रूठना, मैं रूठ गया। I do not talk to her, और मैंने उससे बात नहीं की। फॉर ए होल डे, उस दिन उस दिन मैंने उससे पूरे दिन बात नहीं की थी। शी कॉक्सेज मी, उसने मुझे लाड किया। प्लेकेट्स मी, और उसने मेरी क्रोध को थोड़ा कम किया। प्लेकेट्स यानी होता है क्रोध कम करना। Till I succumb to her mollycoddling, और उसके बाद में स्कम यानी डेडिकेशन, पूरी दृढ़ निश्चय के साथ में उसने मुझे मनाने की कोशिश की थी। टू हर मॉली कॉल्डिंग, जब तक कि मैं उससे बात करने को तैयार नहीं हो गया, यानी कि तब तक उसने मुझे मनाया जब तक कि मैं उससे बात करने नहीं लग गया, तब तक वो मुझे मनाती रही, मुझे लाड करती रही और मेरे गुस्से को थोड़ा कम करने की उसने कोशिश की। Then I hug her and cry, उसके बाद मैंने उसे हग किया और मैं चिल्लाते हुए बोला, मतलब मैं उसको हग करके मैं चिल्लाया। पेट कम्स हर रिमार्क, और उसके बाद वापस उसने मुझे टिप्पणी की, उसने मुझे बताया at fourteen a boy must know how to control his emotions. उसने मुझे बताया कि तुम चौदह साल के हो और तुम्हें ये अच्छे से पता होना चाहिए कि अपने जो इमोशंस है उसको कैसे कंट्रोल करना चाहिए। दैट इज़ द ट्रबल माना, ये बहुत ज़्यादा कठिन है। ट्रबल यानी होता है कठिन, ये बहुत कठिन है। एम आई चाइल्ड, क्या मैं चाइल्ड हूँ? और हैव आई ग्रॉन अप, या फिर मैं बड़ा हो गया हूँ। When will my parents see clearly what I am, मेरे पेरेंट्स जब ये देखेंगे तभी तो वो बताएंगे, वो देखना ही नहीं चाहते, वो खुद के पेरेंट्स के लिए कह रहा है कि वो ये सब जानना ही नहीं चाहते। Either am I am a child और I am a grown up, क्या मैं बच्चा हूँ या फिर मैं बड़ा हो गया हूँ। ग्रॉन अप यानी बड़ा हो गया हूँ। I can not be both at the same time, मैं दोनों सेम टाइम तो नहीं बन के रह सकता, मतलब मैं बच्चा भी नहीं हूँ बड़ा भी नहीं हूँ, मैं सेम टाइम ये थोड़ी ना बन के रख रह सकता हूँ। मे बी हो सकता है I am a mix of both, हो सकता है कि मैं दोनों का मिश्रण हूँ। आई डू नॉट नो, मैं नहीं जानता। That is what makes my fear so scary, मैं नहीं जानता कि मेरे जो फियर है वो इतने डरावने क्यों हैं। स्कैरी यानी होता है डरावना, मेरी जो फियर है वो इतने डरावने कैसे हो गए मुझे नहीं पता इसके बारे में। और मुझे ये भी नहीं पता कि मैं बड़ा हो रहा हूँ या फिर मैं बच्चा हूँ, मुझे कुछ भी नहीं पता। मुझे सिर्फ ऐसा लग रहा है कि शायद मैं दोनों का मिक्सअप हो गया हूँ। I know my fear will die if my parents stop treating me like a child, मैं जानता हूँ कि मेरा जो फियर है वो ख़त्म हो जाएगा, वो जल्दी ही समाप्त हो जाएगा अगर मेरे जो पेरेंट्स हैं उन्होंने मेरे से चाइल्ड जैसा व्यवहार करना बंद कर दिया, यानी अगर वो मुझे बच्चा नहीं समझेंगे तो मेरा जो फियर है ना वो जल्दी ही ख़त्म हो जाएगा। They will not do that लेकिन वो ऐसा नहीं करते। They have their fears उनके भी कुछ फियर्स हैं, उनके भी कुछ डर हैं। That is why Amma says every time जो कि अम्मा हर समय कहती रहती है। I try to assert myself मुझे अपने आप को एजर्ट करना होगा, यानी मुझे अपने आप को कंट्रोल में करना होगा। दृढ़ निश्चय के साथ मुझे अपनी बात कहनी होगी। एट your as और ये तुम्हारी एज है you need to be kept on the leash और तुम्हें अपनी आपको लैश में बांधना होगा। लैश होता है कुत्ते की जंजीर, जिसमें वो कुत्ते को बांधा जाता है जंजीर से। तो उसकी मदर उसको बोल रही है कि तुम्हें भी एक जंजीर की तरह जो जैसे जंजीर होती है उससे खुद को बांधना सीखना होगा, यानी कि अपने इमोशंस पे कंट्रोल करना सीखना होगा। It is for your good ये तुम्हारे लिए ही अच्छा है समीर समीर। उसने कहा कि समीर, ये जो मैं कह रही हूँ, ये तुम्हारी भलाई के लिए और तुम्हारे लिए ही अच्छा है। We shall take the leash off once you are capable of knowing what is right and what is wrong we shall take the leash हम इस जंजीर को ख़त्म कर देंगे। लेश ऑफ़ यानी होता है जंजीर को तोड़ देंगे, तुम्हारी जो फ्रीडम है तुम्हें हम फ्री कर देंगे अगर तुम कैपेबल हो गए। कैपेबल यानी योग्य। अगर तुम ये जानने के योग्य योग्य हो जाओगे कि क्या सही है और क्या गलत है, उसके बाद में हम तुम्हें फ्रीडम दे देंगे। Freedom never comes in a day. Freedom जो है वो कभी भी एक दिन में नहीं मिलती है। Freedom will be yours once we feel you are mature enough to handle situation. Freedom हम तुम्हें दे देंगे जब हम ये फील करने लग जाएँगे कि तुम मैच्योर हो चुके हो और अपनी जो सिचुएशन है उसको हैंडल करना सीख लोगे। उसके बाद में हम तुम्हें फ्रीडम दे देंगे, यानी कि हम तुम्हें पूरी तरीके से फ्री कर देंगे। When will that be I ask मैंने पूछा ऐसा कब होगा? समीर है, वो अपने पेरेंट्स से पूछ रहा है कि ऐसा कब होगा? Appa walks in Amma warms up to his presence with a gentle nod then tells me Appa जो कि उसी समय कमरे में आए और अम्मा ने उनका welcome किया। वार्म्स अप का मतलब होता है welcome करना। His presence उनकी उपस्थिति को जब वो वहाँ पे आए थे तो जो मेरी अम्मा है उन्होंने जेंटल नॉड में यानी कि जेंटल तरीके से सिर हिला के उनकी प्रेजेंस उनकी उपस्थिति में उनका welcome किया। मतलब मेरे अप्पा आए तो उनका सिर हिला के उनका welcome किया मेरी अम्मा ने। Then tells me और उसके बाद उन्होंने मुझसे कहा, समीर एवरीथिंग टेक्स टाइम उसकी मदर ही अभी कह रही है कि समीर, प्रत्येक चीज़ जो है, कोई भी चीज़ हो चाहे वो दुनिया की, वो सब कुछ क्या लेती है टाइम लेती है। A flower takes time to turn into a fruit जिस तरीके से एक फ्लावर टाइम लेता है फूल बनने में, उसी तरीके से हर चीज़ में टाइम लगता है। It takes a year for you to go from one class to the next she grins उसने कहा कि समीर, तुम्हें भी एक क्लास से दूसरे क्लास में प्रमोट होने में टाइम लगता है। She grins उसने मुझे समझाया, प्यार से समझाया। Appa caresses my arms and says Appa ने क्रेजेस मतलब मुझे प्यार से मेरे आर्म पे हाथ रखते हुए कहा I know you have your fears मैं जानता हूँ कि तुम्हारे भी कुछ फियर्स हैं। We have ours हम सब तुम्हारे हैं। We must fight our fears together और हम जो फियर है, उससे फाइट करेंगे एक साथ होकर के, यानी हम साथ साथ में जो भी तुम्हारी जितनी भी फियर्स है उसका साथ में हम उसका सामना करेंगे। You must understand our concern और तुम्हें भी हमारी बातों को अच्छे से समझना चाहिए। There are so many temptations to which a youth is drawn मैं जानता हूँ कि जो यूथ है, जो जवान जब हो जाते हैं बच्चे तो उनको बहुत सारे टेम्पटेशन मिलते हैं। टेम्पटेशन यानी होता है प्रलोभन या लालच। तुम्हें खूब सारी लालच मिल रही है, जिसकी तरफ़ तुम क्या हो रही हो ड्रॉन कर रही हो, यानी अट्रैक्ट हो रही हो। I do not want to list them मैं उनकी लिस्ट नहीं बनाना चाहता, मैं तुम्हें नहीं बताऊँगा कि वो क्या क्या चीज़ें होती हैं। You know them now क्योंकि तुम उन्हें अब जानते हो, तुम्हें पता है कि मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। कम टू अस मेरे पास आओ। Talk to us openly let us learn to be friends मेरे पास आओ और मुझसे खुल करके बात करो। Let us learn to be friends चलो हम फ्रेंड्स बनते हैं। Take every advice we offer as coming from true friends जैसे एक ट्रू फ्रेंड्स जो फ्रेंड अपने फ्रेंड को एडवाइस देता है, उसी तरीके से मैं भी तुम्हें एडवाइस दूँगा और तुम भी मुझे बता सकते हो। We in turn promise to do all that we can to appreciate your view point और तुम्हारा जो भी व्यू पॉइंट होगा, तुम्हें जो भी, अगर तुम भी काम करोगे, कोई सा भी काम होगा तो उसको हम अप्रिशिएट करेंगे, यानी उसकी हम प्रशंसा करेंगे, हम उसको काटेंगे नहीं तुम्हारी बात को और हम तुम्हारी बात का मान रखेंगे। उसके पेरेंट्स ने, उसके अप्पा ने उससे ये बात कही। Will you let me be your true friends क्या तुम मुझे अपना ट्रू फ्रेंड्स बनाओगे? मतलब सच्चा मित्र तुम मुझे बनाओगे? Me too Amma lift my chin and smiles into my eyes और जो अम्मा है, उसने भी बोला, मेरी जो माँ है, उसने मेरी चिन को ऊपर उठाते हुए, यानी मेरी ठोड़ी जो थी, उसको ऊपर उठाते हुए कहा कि मुझे भी अपना फ्रेंड बना लो। And smiles into my eyes और वो उनकी जो स्माइल थी स्माइल करते हुए उन्होंने ये बात बोली थी और जब वो स्माइल कर रही थी तो उनकी आँखों में साफ दिखाई दे रहा था। I press her palm and grin happily मैंने उनकी पाल्म जो हथेली है उसको प्रेस कर लिया, अच्छे से अपने हाथों से दबाया और मैं बहुत ज़्यादा खुश था। ग्रिन हैप्पीली मैंने उनसे ये बात कही वी आर थ्री फ्रेंड्स की हम तीनों फ्रेंड्स हैं बाउंड बाय लव हम सब एक जो लव है उससे बंधे हुए हैं। We will never do anything that hurts the others और हम ऐसा कोई भी काम नहीं करेंगे जो कि कभी भी किसी भी, किसी को भी हर्ट करे, यानी हमें ऐसा कोई काम नहीं करना है जो कि किसी दूसरे के लिए परेशानी हो। हम हमेशा एक दूसरे से कंसर्न करके ही और एडवाइस लेके ही अपना काम करेंगे। दैट्स इट सही है। वी आर हैप्पी नाउ और अब हम खुश थे। We we have been set free from fear अब हम फियर से भी, जो हमारा फियर था जिस बात को लेकर के, अब उससे हम पूरी तरीके से फ्री हो चुके हैं। Appa gently ruffles my curly hair Appa ने रफल्स यानी कि होता है प्यार से हाथ फेरना। अप्पा ने अपने जो हाथ है वो मेरी कर्ली हेयर वापस प्यार से फेरे। तो नाउ आर के मूर्ति इसके राइटर थे और this chapter has completed. Will meet next chapter in next video.